स्टाप्लस के सीरिल अनुपमा में अनुज और अनुपमा अब फिर करीब आते नजर आ रहे हैं यानी मान फैन्स अब एक बार फिर से खूब खुश होने वाले हैं क्यूंकि अनुज अनुपमा के बीच में अब फिर से रोमांस जो देखने को मिलेगा अब भई देविका और धीरज भाई ने अनुपमा को मिलकर इतना चड़ाया जो है अब इन दोनों ने अनुपमा अनुज के लिए एक ट्रिप प्लान की है जिसके लिए अनुज इनकार कर चुका है तो अब अनुपमा हर वो कोशिश करेगी अपने पिया को मराने का यानी अन अनुपमा वो गाएगी बजाएगी नाचेगी हर तरह की बाते करेगी और अनुज को इस ट्रिप के लिए कंविंस करके ही मानेगी हैलाकि अनुज ने अनुपमा को फिर से ट्रिप के लिए इंकार कर दिया है लेकिन अनुपमा तो हार मानने वालों में से है ही नहीं वो अनुच को अब मनाने का दूसरा तरीका ढूंडेगी किसी ने सच ही कहा है जो काम प्यार से होता है ना बहला फुसला कर वो काम गुस्से से या जबरदस्ती से बिलकुल नहीं किया जा सकता और इस बात को अनुपमा से अच्छा और कौन समझ सकता है आने वाले अनुपमा के एपिसोड बहुत इंड्रेस्टिंग होने वाले हैं क्योंकि देखिए अनुपमा अनुच के पीछे ही पढ़ने वाली है अपनी बात जैसे वो मनवा कर ही दम भरेगी तबी तो देखिए अपनी बात मनवाने के लिए अनुपमा अनुज को गाड़ी तक छोड़ने चली गई लेकिन अनुज भी हार मानने वालों में से नहीं है उसने फिर भी इंकार कर दिया कहीं ऐसा तो नहीं है कि अनुज और कुछ बढ़ा करने वाला है तो लीजिये हम आपको बताते हैं अनुज कुछ बहुत बढ़ा करने वाला है अनुज अनुपमा के होशी उड़ा देगा नहीं नहीं इस बार अनुपमा को डाट कर या उसे उदास कर कर नहीं लेकिन अनुपमा के सामने अनुज कुछ ऐसा करेगा जिससे अनुपमा एकदम चौक जाएगी एकदम बढ़ा धमा के दार कुछ करने वाला है अनुज अब बताते हैं अनुज आखिर क्या करने वाला है अनुपमा को जैसे ही अनुज इस ट्रिप के लिए मना करेगा वैसे ही अनुपमा उसको मनाने के लिए उसको गाड़ी तक छोड़ने जाएगी लेकिन अनुझ फिर भी नहीं मानेगा तब अनुपमा उदास होकर रोने लगेगी अनुपमा रो ही रही होगी धीरज और देविका से ये बोल ही रही होगी कि वो हार मान चुकी है तभी अनुज उसको एक बड़ा सा सुप्राइज देगा और ये स्वीट सा सुप्राइज अनुपमा के चहरे की हसी वापस ले आएगा अनुज अनुपमा के लिए गाना गाएगा डांस करेगा उसके साथ रूमान्स करेगा और साथ ही उसको कहेगा कि मैं तुमसे जादा दिन तक खफा नहीं रह सकता क्योंकि अगर तुम मुझसे खफा हो गई तो मेरा क्या होगा ये सुनकर अनुपमा एकदम इमोशनल हो जाएगी और अनुचके गले लग जाएगी स्क्राइब जरूर कर ले अगर अब तक नहीं किया है तो